तो वहीं मतगणना की सुरक्षा को लेकर हमारे संवाददाता राहुल ने Ranchi में जायजा लिया है, तस्वीरें देखिए।
चरणों में हुए आम लोकसभा चुनाव का अंतिम मतदान बीते एक जून को संपन्न हो चुका है। चार जून को मतगणना होनी है। वहीं अगर एग्जिट पोल की बात करें तो एग्जिट पोल में एनडीए की सरकार बनती दिखाई दे रही है। अगर हम Jharkhand की बात करें तो Jharkhand में फिलहाल एग्जिट पोल के मुताबिक एनडीए को नुकसान होता दिखाई दे रहा। आठ से दस सीट का आंकड़ा। हम इस समय पंडरा बाजार समिति मौजूद हैं, जहां पर Ranchi लोकसभा के जो चुनाव हुए थे उसके ईवीएम यहाँ पे रखे गए हैं और यहाँ पर चार तारीख को मतगणना होगी। अगर हम सुरक्षा व्यवस्था की बात करें तो पुख्ता इंतजाम किए गए हैं ईवीएम की सुरक्षा को लेके। अगर हम बात करें कि यहाँ की जो चुनाव की बात करें तो यशस्विनी सहाय कांग्रेस यानी इंडिया गठबंधन से चुनाव लड़ रही हैं और एनडीए यानी बीजेपी से संजय सेठ चुनावी मैदान में। हालांकि 2019 के चुनाव में संजय सेठ ने जीत हासिल की थी और दोबारा बीजेपी ने उन्हें उन पर विश्वास जताते हुए चुनाव मैदान में उतारा है। अब देखना यह होगा कि जब चार तारीख को ईवीएम खुलेगी उसमें भाग्य किसके भाग्य पर मतदाता मुहर लगाते हैं, Ranchi की जनता मुहर लगाती है, क्योंकि अभी तक की जो बात निकलकर सामने आई है कि यशस्विनी सहाय और जो संजय सेठ है दोनों के बीच कांटे की टक्कर है। और ऐसे में अब देखना यह होगा कि जब चार तारीख को इस पंडरा बाजार समिति में जब ईवीएम खुलेगी, वोटों की गिनती स्टार्ट होगी, तो उस समय किसके भाग्य पर मुहर लगता है, कौन चुनावी मैदान फतह करता है। अगर हम बात करें सुरक्षा घेरे की बात करें तो त्रिस्तरीय सुरक्षा घेरा बनाया गया है। सबसे बाद में जो ईवीएम जहां पे मतगणना शुरू होगी वहां के जो गेट हैं पूरी तरीके से लॉक किए गए हैं। उसके बाद एक गेट और बनाया गया है जहां पर उसको भी लॉक किया गया है और एक मेन गेट से जो अंदर आप घुसते हैं वहां से अलाउ है मीडिया को भी, लेकिन इस गेट के आगे किसी को भी अलाउ नहीं है। पूरी पुख्ता व्यवस्था की गई है, जो जवान है उन्हें तैनात किया गया। तो एक तरह से हम कह सकते हैं ईवीएम की सुरक्षा, इस सुरक्षा घेरा को आप देखकर अंदाजा लगा सकते हैं कि कितनी सुरक्षित सुरक्षित तरीके से ईवीएम को रखा गया है। अगर हम बात करें मॉनिटरिंग की तो चुनाव आयोग लगातार इसकी मॉनिटरिंग कर रहा है सीसीटीवी कैमरे के माध्यम से। और ऐसे में जब चार तारीख को मतगणना सुबह से स्टार्ट होगी उसके बाद ये साफ हो पाएगा कि Ranchi की जनता संजय सेठ या यशस्विनी सहाय को अपना नेता चुनेगी। हालांकि सुरक्षा घेरे को आप देख लिए, सुरक्षा व्यवस्था को आप देख लिए। अब देखना ये होगा कि जो एग्जिट पोल के आंकड़े हैं उस आंकड़ों में जो है Ranchi की जो जनता है कितनी सही साबित होता है, क्योंकि जो एग्जिट पोल आए हैं उसके मुताबिक Ranchi की भी सीट काफी सुरक्षित दिखाई नहीं दे रही। अपने सहयोगी दीपक के साथ राहुल कुमार, kashish news, Ranchi.